Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको high neck collar top बनाना बताऊंगी। ये मैंने हाफ मीटर रेयन का फैब्रिक लिया है और फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली वाली साइड है। और टॉप की लेंथ मैं चौदह इंच रखूँगी। चौदह इंच पर हम निशान लगा देंगे। इसके नीचे हम बेल्ट अटैच करने वाले हैं और शोल्डर में छः इंच रखूँगी और आर्म होल की लेंथ भी मैं छः इंच रखूँगी। छः इंच पर निशान लगाते हुए हम सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। और यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। चेस्ट आपकी बेबी की जो भी हो उसे डिवाइड बाय फोर करके उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। मैंने नौ इंच पर निशान लगाया है। और बैक आर्म होल के लिए मैं डेढ़ इंच पर और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाऊंगी और इसमें हम राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे। और नीचे से हमें कमर की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें भी हम दो इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए और सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। गले की चौड़ाई मैं टू एंड हाफ इंच रखूँगी और आगे की गले की लंबाई भी मैं टू एंड हाफ इंच रखूँगी और पीछे की गले की लंबाई में एक इंच रखूँगी। और दोनों निशानों पर हम राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे फ्रंट और बैक नेक के लिए। सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल की कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर लेंगे। तो ये मैंने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर ली है। अभी ये मैंने बैक का पीस लिया हुआ है। इसे हमें नीचे चार इंच तक एक निशान लगाना है और इसमें हमें कट लगा देना है। तो इस तरह से मैंने इसमें कट लगा दिया है और ये मेरे दो पीस है फ्रंट और बैक के लिए। अभी ये मैंने बैक नेक के लिए पट्टी कट की हुई है उसी शेप की। इसे हमें बैक नेक के ऊपर रखते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। जो हमने कट लगाया है उसमें हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हमें दोनों साइड से इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए पट्टी को उल्टी साइड पर पलट देना है। तो ये देखिए मैंने इसमें पट्टी अटैच कर ली है और बैक साइड से हम इसमें हैंड स्टिच कर देंगे। अभी एक पार्ट के ऊपर दूसरा पार्ट हम उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हम इसके आर्म होल पर तिरछी पट्टी अटैच करेंगे। तो ये मैंने तिरछी पट्टी ली हुई है। इसे हमें आर्म होल के ऊपर रखते हुए सिलाई लगा देनी है। सीधी साइड से ही पट्टी को रखते हुए हम इसमें सिलाई लगा देंगे। उसके बाद हम पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड मोड़ देंगे। ऐसे ही हम दूसरे आर्म होल पर भी तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइड मोड़ देंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें तिरछी पट्टी अटैच कर ली है।
अभी इसे हम उल्टा कर लेंगे और नीचे से हम दो से तीन इंच पर एक निशान लगाएँगे और वहाँ तक ही हमें इसकी फिटिंग करनी है। हमें एक ही साइड से निशान लगाना है और एक ही साइड से तीन इंच छोड़ते हुए फिटिंग करनी है और दूसरी साइड से हम पूरी सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद जो हमने तीन इंच छोड़ा है उसमें हमें जिस तरह से हम कुर्ती में चाक फोल्ड करते हैं उस तरह से हमें फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने एक साइड से इसकी फिटिंग कर ली है और दूसरी साइड मैंने तीन इंच का कट रखा हुआ है। तो ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा और इसके चाक को मैंने फोल्ड कर लिया है। अभी नीचे की साइड हम इसमें बेल्ट अटैच करेंगे। तो ये मैंने एक पट्टी ली हुई है, इसकी चौड़ाई मैंने चार इंच रखी है और लंबाई हमें कम से कम पचास इंच तक लेनी है, तभी इसका बेल्ट अच्छे से टाई अप हो पाएगा। अभी हमें क्या करना है, पहले पट्टी के सेंटर में हमें छोटा सा कट लगा देना है। अभी ये जो हमारा टॉप है उसमें हमने एक साइड से तो तीन इंच तक खुला रखा है, वहाँ से हमें पट्टी को अटैच नहीं करना है। और जो दूसरी साइड हमने पूरी फिटिंग की सिलाई लगाई है वहाँ से जो हमने सेंटर में पट्टी के निशान लगाया है वहाँ से हमें इसे अटैच कर लेना है। पट्टी का सेंटर मिलाते हुए हमें पट्टी को अटैच करना है। जहाँ तक हमने कट लगाया है वहाँ तक हमें पट्टी को अटैच करना है और दूसरी साइड से भी जहाँ तक हमारा कट है वहाँ तक ही हमें पट्टी को अटैच कर लेना है सिलाई लगाते हुए। तो ये देखिए मैंने इसमें पट्टी अटैच कर ली है और दोनों साइड से कुछ इस तरह से हमारे एक्स्ट्रा पट्टी बचेगी जिसे हम साइड में टाई अप करेंगे। अभी हमें टॉप को सीधा ही रखना है और जो हमने एक्स्ट्रा पट्टी बची हुई है, जो हमने कट लगाया है साइड में, वहाँ तक ही हमें पट्टी को उल्टी साइड पर फोल्ड करना है। सिर्फ पट्टी को ही हमें उल्टी साइड फोल्ड करना है और ऊपर से पहले हम तिरछी इसमें सिलाई लगाएंगे, उसके बाद हम इसमें सीधी सिलाई लगाएंगे। जहाँ तक हमारा कट है वहाँ तक ही हमें इसमें सिलाई लगानी है। उसके बाद जो दूसरी साइड की पट्टी है वहाँ पर भी हमें इसी तरह से सिलाई लगानी है। पहले पट्टी को हम फोल्ड कर लेंगे, उसके बाद उसके एंड पर हम तिरछी सिलाई लगाएंगे और सीधी सिलाई लगा देंगे जहाँ तक हमारा कट है वहाँ तक। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी जो हमने पट्टी के कोने पर तिरछी सिलाई लगाई है वहाँ का हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेना है और जितनी हमने पट्टी में सिलाई लगाई है उतनी पट्टी को हमें सीधी साइड पर पलट देना है। किसी भी नुकीली चीज़ से हम पट्टी को सीधी साइड पर पलट लेंगे।
ऐसे ही हम दूसरी साइड की पट्टी को भी सीधी साइड पर पलट देंगे। जो हमने तिरछी सिलाई लगाई है वहाँ का एक्स्ट्रा फैब्रिक हमें कट कर लेना है। उसके बाद हमें पट्टी को सीधी साइड पर पलट देना है। तो ये दोनों साइड की पट्टी इस तरह से कवर अप हो जाएगी। अभी जो अंदर की पट्टी है उसकी बॉर्डर को हमें फोल्ड करना है और जो अंदर की सिलाई है उसे अंदर की साइड दबाते हुए हमें पट्टी को सिलाई लगा देनी है। ऐसे ही पूरी पट्टी में हम सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है और ये बेल्ट कुछ इस तरह से हमारा साइड में टाई अप होगा। अभी हम इसमें कॉलर अटैच करेंगे। तो सबसे पहले हमें इसके पूरे राउंड नेक का मेजरमेंट ले लेना होगा। बैक साइड से होते हुए हम पूरे राउंड नेक का मेजरमेंट ले लेंगे और आपकी बेबी की नेक का जो भी मेजरमेंट आता है उससे एक इंच एक्स्ट्रा पट्टी आप लीजिएगा। तो ये मेरा आ रहा है दस इंच, तो ये मैंने ग्यारह इंच की पट्टी ली हुई है। एक्स्ट्रा पट्टी को हम कट कर लेंगे और इसकी चौड़ाई मैंने तीन इंच रखी है। अभी सबसे पहले हम पट्टी को फोल्ड करेंगे और नीचे से हम हाफ इंच छोड़ते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। ऊपर की साइड से नीचे से हमें हाफ इंच छोड़ते हुए सिलाई लगानी है और दूसरी साइड भी हम नीचे से हाफ इंच छोड़ते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। तो ये मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसके कोनों पर छोटा सा कट लगा देंगे और पट्टी को हम सीधी साइड पर पलट लेंगे और इसके कोनों को हमें अच्छे से बाहर की साइड निकाल लेना है। अभी हम इसे बैक साइड से अटैच करना स्टार्ट करेंगे। तो जो हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा इसीलिए छोड़ा था तो वहीं से हमें इसे अटैच करना स्टार्ट करना है। तो बैक नेक से हम इसे अटैच करते हुए पूरे राउंड नेक के ऊपर सिलाई लगा देंगे। बैक साइड की दूसरी साइड तक हमें इसमें सिलाई लगा देनी है पूरे राउंड नेक के ऊपर। तो ये देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हमें कॉलर की बॉर्डर को फोल्ड करना है, लेकिन जो हमारी अंदर की सिलाई है उसे हमें पट्टी के अंदर दबाते हुए बॉर्डर को फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगानी है। ऐसे ही हमें पूरी पट्टी की बॉर्डर को फोल्ड करना है और इसमें हमें सिलाई लगा देनी है पूरे राउंड नेक के ऊपर।
तो ये मैंने इसमें कॉलर अटैच कर दिया है और बैक साइड से हम इसमें हुक एंड आइज़ अटैच कर लेंगे। तो इसी के साथ ये हमारा high neck collar top बनकर रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.